नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का ankit Inspires India पर। मैं हूं ankit avasthi. आप हैं मेरे साथ में एक ऐसे सेशन में, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग लंबे समय से डिमांड कर रहे हैं कि सर आप pakistan के समाचार नहीं सुना रहे। हमने कहा भाई pakistan के समाचार सुनाएं क्या, ये तो पूरे टाइम सुर्खियों में रहने वाला कंटेंट देते हैं, बट उस कंटेंट से आप लोगों का मनोरंजन करने का मन नहीं होता, क्योंकि समझ ही नहीं आता कि इनके यहाँ कौन सा किरदार किस रूप में है। इसी किरदार को देख लीजिए, pakistan के पूर्व विदेश मंत्री हैं shah mahmood qureshi. आजकल ये बहुत सुर्खियों में, अगर आप नहीं पहचान रहे तो मैं बता दूं कि ये imran khan के बिल्कुल क्लोज एडी हैं, यानी कि एकदम इनके बाद यदि pakistan के मतलब जिस पार्टी के प्रेसिडेंट imran khan है उसके उपाध्यक्ष हैं ये, ठीक है ना, पीटीआई के उपाध्यक्ष और मतलब ये अध्यक्ष है तो ये उपाध्यक्ष, वो वाला हाल है, ये आधी कटी रोटी वाला हाल है। 3 बार के विदेश मंत्री रह चुके हैं ये व्यक्ति। आजकल सुर्खियों में क्यों है जरूर बताऊंगा, पहले इस व्यक्ति को ढंग से पहचान लो ताकि आपको ये लग जाए कि हाँ भैया बड़े व्यक्ति के बारे में चर्चा हो रही है। इसको पहचान रहे हैं आप? नहीं पहचान रहे तो मैं बता देता हूं, वांग वी है, ये चीन का विदेश मंत्री है, ठीक है ना। इसके साथ में आप दूसरे देख रहे हैं सर्गेई लेवरोव को, ये है रूस के विदेश मंत्री। इनके साथ तस्वीरें खिंचाते हुए इन व्यक्ति को अगर आप पहचान रहे हैं तो इसका नाम है shah mahmood qureshi. आजकल चर्चाओं में है। क्यों चर्चाओं में है? क्योंकि पुलिस ने धक्का मार करके इनको जेल में डाला है। धक्का मारकर जेल में डाला है, ये सुर्खी है क्या भाई साहब? सुर्खी pakistan में तो बहुत सारी सुर्खी हैं, सारी सुर्खियां आज इसमें लपेटने का प्रयास करेंगे। शुरुआत shah mahmood qureshi से कर देते हैं, लेकिन उससे पहले एक जरूरी जानकारी आप लोगों के लिए है, और जानकारी यह है कि यदि आप में से कोई भी साथी स्टेट पीसीएस में राजस्थान या उत्तर प्रदेश की तैयारी कर रहे हैं तो अपनी पाठशाला एप्लीकेशन पर 7500 रुपए में कंप्लीट फाउंडेशन बैच दिया जा रहा है। मेरे नेतृत्व में इतनी जबरदस्त टीम आपके साथ, इंक्लूडिंग मेरी क्लासेस भी आपको यहां पर मिल रही हैं, और ये क्लासेस 7500 रुपए में उपलब्ध हैं फिलहाल, लेकिन आने वाले 1 तारीख से इनकी कीमतें बढ़ने वाली हैं, ठीक है। आप डेमो देखना चाहते हैं तो हमारा एक और यूट्यूब चैनल अपनी पाठशाला है, वहां पर निरंतर इन टीचर्स के डेमो डाले जा रहे हैं। यदि आप मेरे नोट्स हैंड रिटन अपने घर पर मंगाना चाहते हैं तो 4 सब्जेक्ट के हैंड रिटन नोट्स 3000 पेजेस के मात्र 1999 में घर पर डिलीवर किए जा रहे हैं। व्यक्ति ये है shah mahmood qureshi. shah mahmood qureshi की चर्चा क्यों है? क्योंकि ये pakistan के 29वें फॉरेन मिनिस्टर थे। कब से कब तक थे? 2018 से 2022 के बीच में। इससे पहले कहते हैं कि ये 8 से 11 के बीच में भी पद पर रह चुके हैं, ठीक है साहब। जब pakistan में imran khan की सरकार हुआ करती थी तब ये विदेश मंत्री हुआ करते थे। चलिए ठीक है साहब, चर्चा क्यों कर रहे हैं? चर्चा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आज से लगभग 7 महीने पहले हमने एक सेशन किया था जिसमें आपको यह बताया था कि pakistan की जनता हमलावर हो गई सेना के ऊपर। सेना कौन सी? pakistan की सेना। pakistan की सेना के जो मुख्यालय थे उन्हें तोड़ने के लिए pakistan की जनता ऑफिसेज पर धरना बोल दी, हमला बोल दी।
उन हमले को भड़काने वाला जो असली किरदार था वो ये था, imran khan. जब से ये जेल में है pakistan से मनोरंजन की खबरें नहीं आ रही हैं। खैर, ये भाई साहब जब खुले घूम रहे थे, इन्होंने अपनी गिरफ्तारी वाले दिन जनता को भड़का दिया। जनता के भड़कने पर pakistan में कुछ नज़ारे इस तरह के देखने को मिले, जहां तहां देखो आग के नज़ारे थे, आगजनी थी, रोड चक्का जाम, सब चीजें थी। pakistan में 9 मई के दिन दंगा हुआ, यानी कि अगर आप गूगल पर 9 मई pakistan ढूंढेंगे तो pakistan के अंदर ब्लैक चैप्टर ऑफ pakistan के नाम से ये कंसीडर किया जाता है, यानी एक ऐसा दिन जिसे pakistan की आज तक की राजनीति में सबसे गंदा दिन कंसीडर किया जाता है। हुआ क्यों था? क्योंकि pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री imran khan की गिरफ्तारी हो रही थी उस दिन। जब pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री 9 तारीख के दिन गिरफ्तार हो रहे थे, पैरामिलिट्री पुलिस इन्हें गिरफ्तार करने आई थी, तो इनके समर्थकों ने pakistan में जहां तहां हमले बोल दिए। क्योंकि pakistan के प्रधानमंत्री सेना पर तंज कसते थे तो सेना पर भी इन लोगों ने हमले बोल दिए। भाई साहब, pakistan में सेना सबसे पावरफुल चीज है, सबसे पावरफुल है मतलब इनके यहाँ राजनेता तो केवल डमी होते हैं, आपको वो दृश्यों से दिख भी जाएगा। लेकिन imran khan सोचे कि वो कोई नई चाल चल के दुनिया के सामने नया मतलब पैमाना सेट कर देंगे, हो नहीं पाया। हो नहीं पाया तो जनता का भड़काना भी ज्यादा काम नहीं कर पाया। imran khan तो गए सो गए, इनके पीछे पीछे इनके नेता भी साथ में हो लिए। imran khan जेल पहुंचे ही थे, इतनी ही देर में इनके नंबर 2 पार्टी पीटीआई के अंदर नंबर 2 shah mahmood qureshi, इनका भी टिकट टू बॉलीवुड कट गया। 10 तारीख को इन्हें भी जेल में डाल दिया गया। ठीक है साहब, ये जेल में पहुंच गए। shah mahmood qureshi को जब 10 तारीख को डाला गया जेल में, उसके बाद इन्हें 6 जून को रिहा कर दिया गया। 6 जून को रिहा हुए, इन्होंने कहा चलो बढ़िया हुआ, अब कम से कम वापस से हम लोग अब राजनीति चमका सकेंगे और imran khan भले ही जेल में रहे, हम पीछे से imran khan के लिए मजबूत जनाधार बना लेंगे। लेकिन इन्हें क्या पता था कि imran khan एक बहुत बड़ा कांड कर चुके थे। और वो कांड क्या था? असल में imran khan ने एक बार ऐसे ही जनता के सामने एक कागज लहरा दिया था। यह कागज जो था ये एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट था। सीक्रेट डॉक्यूमेंट का मतलब ऐसे समझिए कि pakistan के प्रधानमंत्री ने अपने हाथ में कागज लहराते हुए दुनिया को यह दिखाया कि देखो, अमेरिका मुझे गिराने की, यानी कि मेरी सरकार को गिराने की तमाम कोशिशें कर रहा है और ऐसा डॉक्यूमेंट मैं ऑफिशियल तरीके से आपको दिखा रहा हूं। पद और गोपनीयता की शपथ खानी होती है जब भी कोई देश का प्रधानमंत्री बनता है या मंत्री बनता है। imran khan ने वो सब किनारे रखते हुए अमेरिका पर आरोप लगाते हुए और उस डॉक्यूमेंट को पब्लिक कर दिया जिससे यह सिद्ध होता था कि इन्हें गिराने की अमेरिका कोशिशें कर रहा है। यह चर्चित cypher case कहलाया। इस cypher case के चलते, इस लहराते हुए कागज के चलते विदेश मंत्री shah mahmood qureshi, जो कि imran khan के समर्थन में प्रदर्शन करने के लिए 19 अगस्त को दुनिया के सामने आए थे, उन्हें 20 तारीख को उठाकर, यानी 20 अगस्त को उठाकर जेल में डाल दिया गया। यानी जून में निकले, अगस्त में इनको फिर से जेल में टिका दिया गया।
अगस्त के गए गए जेल में ये फिर से आज से 2 दिन पहले 27 तारीख को पब्लिक आए, यानी कि सबके सामने निकल कर आए। इनको जेल से रिहा किया ही जा रहा था। जेल से रिहा होकर के ये फिर से अपने साथ जो जातियां हुई shah mahmood qureshi उन्हें बताने की कोशिशें कर रहे थे, पब्लिक के सामने खड़े होकर अपने एक्सप्रेशंस दे रहे थे। लेकिन एक शर्मसार करने वाली घटना यहां हुई। पूर्व विदेश मंत्री को पुलिस वाले धक्का मारते हुए फिर से जेल में धकेल दिए। यानी कि इनके यहां जेल से आना जाना बिल्कुल ऐसे चल रहा है जैसे आप घर में आते जाते रहते हैं। इनके यहां पर पहले एक बार गए, फिर दूसरी बार गए, अब तीसरी बार फिर से इनमें जेल में डाल दिया गया। और इस बार जेल में डाला भी गया तो धकेल के, और जेल के बाहर जब उनको कोर्ट के सामने ले जाया गया तो मुलजिम की तरह हथकड़ियां बांध के। जरा इस दृश्य को देखिए।
का ऑर्डर है ये इन्होंने मुझे
ये shah mahmood qureshi हैं। 27 तारीख को ये रिहा होकर के जेल से बाहर आए और आकर के दिखाने लगे पत्रकारों को कि देखिए मेरे पास में सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से ये ये चीजें मुझे प्राप्त हुई हैं, मैं ऐसे ऐसे रिहा हुआ हूं, इस तरह से रिहा हुआ हूं।
3 एनपीओ के तहत इन्होंने मेरे गिरफ्तारी का ऑर्डर इशू कर दिए और फिर मुझे इन्होंने गिरफ्तार करके नजरबंद कर दिया।
ये अपनी बातें रख रहे थे तसल्ली से।
मैंने कबूल कर लिया और मैंने अपने सेल में वापस चला गया। आज मुझे इन्होंने कहा, नहीं सर,
बस हो गया, अब हो गया। अब ये पुलिस वाला ये shah mahmood qureshi को देखिए, दो बातें हैं यहां पे। निश्चित ही ये हमारा दुश्मन मुल्क है और दुश्मनों में हमारे प्रति ये भाव होता है कि दुश्मन है तो इसके साथ जो हुआ अच्छा ही हुआ। लेकिन राजनीति में चूंकि लोकतंत्र जिस भी देश में है, ये लोकतंत्र के लिए अगर एक राजनेता है तो लोकतंत्र में इस तरह की घटनाएं नागवारा होनी चाहिए। इन्हें कोई से भी देश के द्वारा एंडोर्स नहीं किया जाना चाहिए। इस तरह की बातों का आपको और हमको भी समर्थन नहीं करना चाहिए। लेकिन pakistan को भारत लंबे समय से यही तो बता रहा है कि तुम जबरदस्ती हमारी नकल करने के लिए हमारे पीछे पड़े हो, कि इंडिया की तरह बनना है, इंडिया को इज्जत मिलती है वैसी हमें मिलनी चाहिए, इंडिया की बराबरी। imran khan की असली परेशानी क्या थी? imran khan की असली परेशानी थी कि उन्हें भारत की तरह सम्मान चाहिए था, बिल्कुल फुल इज्जत इंडिया वाली चाहिए थी। रूस की गोदी में भी वो इसलिए जाके बैठे कि उन्हें लगा इंडिया और रूस की जो दोस्ती है वो तो मैं भी कर सकता हूं। अमेरिका की खिलाफत इसलिए की है कि इंडिया तो करता है तो मैं भी कर सकता हूं। रूस से तेल इसलिए मंगाया कि इंडिया तो मंगाता है तो मैं भी मंगा सकता हूं। ये हमारी होड़ चलने लगे थे, यानी कौवा चलने लगा था हंस की चाल, लेकिन कौवा ये भूल गया था कि वो कौवा है।
ऐसी स्थिति में pakistan के राजनेता अपनी जो वास्तविकता है उससे परे चल के जब अपनी नीति बदले तो बड़ी दिक्कतें आ गई। अमेरिका को लगा कि यार अभी तक जो हमारे दिए टुकड़ों पर पलने वाला देश था अचानक हमसे बगावत करने लगा है। उधर से एक इशारा हुआ, शहबाज शरीफ को इशारा दिया गया कि पलट दो इनकी सरकार, तो उन्होंने खट से पलट दिया। वही तो cypher case है। और उसके बाद में इनको बेचारों को जेल में डाल दिया गया है। तब से ये जेल में ही है। pakistan का खुद का कभी अस्तित्व था ही नहीं। जो देश केवल अपने धर्म के नाम पर एक जिद से बना हुआ हो, जिसकी कोई नीति, कोई पॉलिसी, कोई विजन ना हो, उस देश के अंदर राजनीति का क्या स्तर होगा वो आए दिन देखने को मिलता है। pakistan के जो वर्तमान हालात हैं जिसमें कि imran khan अंदर हैं, नवाज शरीफ जो पनामा पेपर घोटाले में देश छोड़कर भागे हुए थे वो देश में आ चुके हैं, नवाज शरीफ चुनाव लड़ेंगे ये तय हो चुका है, imran khan जो नेता बने घूम रहे थे उन्हें जेल की हवालात की खबर सैर दिलाई जा रही है। सब कुछ उल्टा पुल्टा चल रहा है। हाफिज सईद जो भारत का सबसे बड़ा मोस्ट वांटेड है उसका बेटा चुनाव लड़ रहा है। ये सब जो चीजें हो सकती हैं ये केवल pakistan में हो सकती हैं। हाँ, लेकिन हमारे देश में कुछ ऐसे राष्ट्र प्रेमी उपस्थित हैं जो pakistan से प्रभावित हो जाते हैं कि देखिए pakistan ने हमारे बारे में ऐसा कहा है, इनको वैल्यू देना ही नहीं चाहिए। हमने अपने सेशंस में बहुत लंबे समय बाद ये सेशन किया है क्योंकि बहुत सारी डिमांड्स आ रही थी, सर pakistan की कोई खबर आप कवर नहीं कर रहे, करें तो करें क्या, इनका कोई तो लेवल होना चाहिए ना कि यार यहां तक टच किया जाए इन्हें। मतलब एक तो हुआ कि ये तो गड्ढे में पड़ गया, इसे कितनी लात मारी जाए इसमें, वो हो गया ना यार, पहले बराबर आने तो तब थोड़ा मजा आएगा। इस चक्कर में हमने pakistan को अपने चैप्टर्स में से निकाला हुआ था, लेकिन अभी जब हम इधर उधर कहीं गए तो बच्चन कहा सर आप pakistan को बिल्कुल नजरअंदाज कर रहे हैं। अरे भाई खैर चलिए, तो जान लीजिए pakistan के हालात क्या चल रहे हैं। ये मंत्री जी हैं, इनको घसीट के अंदर डाल दिया गया है। ठीक है साहब, चलिए, तो रावलपिंडी पुलिस ने धकियाते हुए दोबारा जेल के अंदर इन्हें डाल दिया और इन्हें अदियाला जेल के लिए भेज दिया गया कि चलिए आप अपने जेल के अंदर पहुंचिए। साइफर जेल के अंदर इन्हें भेज दिया गया। अच्छा, अपडेटेड रहने के लिए आप हमें हमारे ट्विटर पर ज्वाइन कर सकते हैं, Ankit Kumar Awasthi verified account है, आप यहां पर पहुंचे क्योंकि 27 दिसंबर जिस दिन ये घटना हुई थी उसी दिन हमने अपने साथ आपको ट्वीट करके इसे बता दिया था। ठीक है साहब, चलिए अभी ये फिलहाल जो है विदेश मंत्री के साथ साथ खोलिए। अब इनके द्वारा भारत, देखिए हमने तो फिर भी इनके खिलाफ थोड़ी सिंपैथी जताई कि यार कोई नहीं, नेता आदमी था, इतना बुरा नहीं होना चाहिए था, लेकिन हरकतें इसकी ऐसी थी कि जो हुआ वो भी कम हुआ। बोले अब आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? ये वही प्राणी है जो कश्मीर जिसको जबरन हड़प कर बैठा है pakistan, उसको लेकर के दुनिया भर में डिंडोरे पीटता है। हमारी तो क्या इनको बद्दुआएं इतनी लग जा रही हैं बैठे बैठे यहां से कि इनके साथ वहां पर भी पड़े पड़े चप्पलें पड़ रही हैं। आप सोचिए कि ये वो व्यक्ति है जो 2019 में यूएन में जाकर के pakistan के द्वारा कश्मीर का राग अलापा था। जहां तहां देखा जाए imran khan ने और इन्होंने कश्मीर का मुद्दा बना करके पाकिस्तानियों को बरगलाने की कोशिशें की हुई थी। इन्हें यह समझ में ही नहीं आया कि कश्मीर जनता को मोबिलाइज करने के लिए मामला हो सकता है, सत्ता चलाने के लिए नहीं। कटोरे के अंदर जो दाना डलेगा, वो पैसा जो डलेगा वो व्यापार से डलेगा, शांति से डलेगा, स्थिरता से डलेगा। लुट गए। अब देखिए कि ये दुनिया भर में कश्मीर का ढिंडोरा लेके पीटे, कोई काम नहीं आया ना। कश्मीर का मुद्दा कहीं काम नहीं आया, तुर्की कहीं काम नहीं आया, मर गए, खामखा जेल में डले पड़े हो। तुमको यह समझना चाहिए कि जिस जगह को तुमने जबरन कब्जा किया हुआ है, जब जब तुम उसकी बातें उठाते हो, लोग ये मानने लग जाते हैं कि तुम्हारा हाल उस देश का हाल बहुत बुरा हाल है। तुम्हारी बातों में जो एथिक्स है वो गायब है, और जब एथिक्स गायब है तो लोग तुम्हारे साथ कुछ हो भी रहा होता है तो कोई सामने निकल कर भी नहीं आता। तुमसे ज्यादा तो समर्थन आंग सान सूकी का म्यांमार में देने के लिए जनता चली आती है। भाई नोबल तक दिया हुआ है उनको, उनके संघर्ष को, है ना। तो पाकिस्तानियों को यह बात समझनी चाहिए, और कई pakistan प्रेमियों को जो हमारा सेशन देख रहे हैं उन्हें भी ये बात समझनी चाहिए। ठीक है साहब, इस व्यक्ति ने कभी भारत pakistan के बीच में अच्छी स्थिति आने नहीं दी। खैर, इस जब से इसकी बेइज्जती हुई है, इसको धक्का मार के ले जाया गया है, तो ये अंतर्राष्ट्रीय खबर बन गई है कि साहब पाकिस्तानी बड़े नाराज हैं, मिसट्रीट किया गया है। हालांकि मिसट्रीट के ऊपर जब बात आई तो लोगों ने इनके कुछ वीडियो निकाल दिखाए जिसमें ये दिखा रहे हैं कि ये आदमी खुद ही बड़ा बेगैरत प्रकार का है, ये अपने अधीनस्थों को बड़ा बेइज्जती से ट्रीट करता था। देखिए, ये एक पुलिस वाले को हड़काता हुआ दिख रहा है जिसमें वो कह रहा है तमीज से बात करिए, तमीज से बात करिए, फिंगर करके पॉइंट करके, मतलब खुद जेल से बाहर आ रहा है और पुलिस वालों को हड़का रहा है। हालांकि राजनेता सस्ती राजनीति जब करने आते हैं तो उन्हें लगता है कि प्रशासन को धमका दो, जनता के बीच में हीरो बन जाओगे। प्रशासन को धमका दिया, हमारा नेता कैसा हो तो ऐसा हो जो पुलिस से नहीं डरता हो। तो ऐसी स्थिति में इस व्यक्ति की तस्वीरें लोगों ने निकालते हुए कहा कि महाराज आप तो कम से कम रेस्पेक्ट की चर्चा मत करिए, क्योंकि आपके साथ जो हुआ वो इसीलिए हुआ, आपको धक्का के पुलिस करके वाले ऐसे लेके गए क्योंकि आप पूछ रहे थे कि who is he, जो मुझसे इस तरह की बर्ताव कर रहा है, वो बता दिया धक्का दे करके कि he this is it is I am. तो भाई ऐसी स्थिति में ना ये स्थिति बड़ी खराब है। खैर चलिए कोई बात नहीं, pakistan के साथ जो हो रहा है वो जग जाहिर है, pakistan की स्थिति खराब है और इन्हें हाल ही में बहुत ज्यादा परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है। लेकिन इन्हें गिरफ्तार करने के बाद में कुछ इस प्रकार से जेल में हथकड़ी बांध करके ले जाया गया, और हथकड़ी बांध कर ले जाया गया तो इनकी बेटी बाहर निकल के आई।
शाह साहब घबराए तो नहीं आप?
उसने कहा कि बताइए कोई ऐसा करता है क्या, धक्का मार के अंदर ले गए हो, राजनेता को हथकड़ी मार के लाए हो, कोई इसने हत्या वत्या की है क्या? देखो pakistan में कोई चीज कुछ भी तर्क नहीं रखती है, सब कुतर्क की चीजें। आप सोचिए pakistan में न्यू ईयर सेलिब्रेशन नहीं होने दिया जाएगा। बोले क्यों? बोले हम गाजा के साथ खड़े हैं। अरे यार गजब आदमी हो तुम, मतलब नया साल ना मनाए दुनिया, जीने का हक नहीं है क्या? pakistan की वो न्यूज दिखाएंगे हम आपको। खैर आइए आगे लेकर चलते हैं। तो pakistan की फिलहाल टॉप कोर्ट ने इनको कुछ दिनों की बेल दी बताई, चर्चा में है, लेकिन ये दिखाई तो पड़े नहीं है अभी तक क्या चल रहा है। pakistan में जनरल इलेक्शन होने वाले हैं 11 फरवरी को, और इसी बीच में नवाज शरीफ अपना नॉमिनेशन जरूर भरेंगे क्योंकि इनके नॉमिनेशन को एक्सेप्ट कर लिया गया। नवाज शरीफ वही थे जो देश छोड़ करके दूसरे देश में रह रहे थे imran khan के शासन के दौरान। ठीक है, इंटरेस्टिंग imran khan का नवाज शरीफ का नहीं है भरना, इंटरेस्टिंग तो हाफिज सईद का भरना है। हाफिज सईद का बेटा जो है वो चुनाव लड़ने वाला है, और हाफिज सईद का जो चुनाव लड़ने की बात आ रही है वो ताला लाहौर की NA 127 number seat से भरने की बात आ रही है। ताला सईद नाम से इनका बेटा है और ये pakistan में अपनी पार्टी ताला pakistan मरकजी मुस्लिम लीग के टिकट पर चुनाव लड़ रहा है। यानी अब आतंकी चुनाव लड़ेंगे। जिस देश में आतंकी चुनाव लड़ रहे हों, आतंकी सरकार चला रहे हों, उस देश में किसी विदेश मंत्री के साथ ये होना बहुत ज्यादा सरप्राइजिंग नहीं होना चाहिए। सरप्राइजिंग तो ये भी नहीं होना चाहिए कि यहाँ के केयर टेकर प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि हम न्यू ईयर सेलिब्रेट नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? बोले गाजा पर इसराइल के द्वारा बड़ी बेरहमी की जा रही है और गलती से मान लो तुम्हारे यहां पर कोई सेलिब्रेट कर दिया तो क्या माना जाएगा? है सर तन से जुदा कर दोगे क्या उसका? ईश निंदा में कंसीडर कर दोगे क्या उसे? क्यों? क्योंकि तुमने आदेश दे दिया है और उनमें से बाई चांस कोई मान लीजिए पटाखा चला दिया तो क्या करोगे? गजब तरह की चर्चाएं चल रही हैं। खैर अभी इस स्थिति इसकी pakistan की काफी ज्यादा खराब है और ऐसे कंट्री जो कि मतलब जिनका कोई भी आधार नहीं है बनने का ना, उन देशों के साथ अस्तित्व के साथ संकट आते ही रहते हैं। खैर फिलहाल के लिए इतना ही। इस विषय पर आपकी क्या राय है जरूर कमेंट बॉक्स के अंदर बताएं। बाकी चैनल पर बने रहें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बाकी अपने साथियों के साथ, यदि आप में से कोई भी साथी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहा है या आपका कोई जानने वाला कर रहा है तो उन्हें सजेस्ट करें कि अपनी पाठशाला एप्लीकेशन पर बिल्कुल बोर्ड से लाइव प्लस रिकॉर्डेड, यानी कि लाइव तो उपस्थित ही हैं, जो क्लासेस आप लाइव नहीं देख पाए वो रिकॉर्डेड भी आपको उपलब्ध कराई जाएंगी। बहुत ही बेहतरीन कोर्स है, पूरे एक साल के सब्सक्रिप्शन के साथ फाउंडेशन बैच है, उत्तर प्रदेश पीसीएस के लिए भी और आरएएस के लिए आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। आपका समय शुभ हो, धन्यवाद।